दोस्तों, दुनिया प्राचीन शहरों से भरी हुई है जो समय के साथ खो गए हैं, रेट के भूखे भूमी द्वारा निगले गए या घने जंगलों में छिप गए। पेरू, माचू, पिक्चू, इंकन, वास्तुकला और इंजीनियरिंग के सबसे प्रसिद और सनरक्षित उदारंगों में से एक है। यह इंका सभिता के लिए राजकिया एस्टेट या धार्मिक स्थलका माना जाता है। शहर आंधे अफजाल में स्थित है और मंदिर, महल और घरो सहित 200 से आधिक सनरक्षित रहा है। फैक्ट नमबर चू, पॉम्पाई, इटली, पॉम्पाई जब वेसुगी इस परवत का पूटना हुआ तब एक सक्रिय रोमन शहर था। ज्वाला मुखी शहर को आश और विलगन के नीचे दबा दिया था, जो दशकों तक जो प्राचीन रोमन जीवन और संस्विती की जलक प्रदान करता है। फैक्ट नमबर त्री, पैट्रा, जॉडन, पैट्रा की शांदार वास्तुकला के लिए जाना जाता है, जिसमें संग्वर्मर के एक चट्टान पर बनी खजाना भवन शामिल है। शहर प्राचीन विश वास्तुकला और कला के कुछ अद्बुत उधारवों में से कुछ हैं, जिनमें प्रसिद अंकोर वाट मंदर समूर शामिल है। शहर पंद्रवी शताब्दी में छोड़ दिया गया था, लेकिन इसकी कई सिनरचनाय और वस्तोय संरक्षित हैं। ट्रोई, तुर्की, ट्रोई प्राचीन ग्रीस में एक महत्वपुन शहर था और प्रित्वी पर लड़ाई जैसे प्रसिद घटनाव के स्थान के रूप में भी जाना जाता है। शहर कई बार नश्ट हुआ और फिर से बनाया गया था और इसके खंदहर आज भी दिखाई ट्रोई को लेट 19-वी शताबदी में एक जर्मन खुदाई विद्वान में खोजा था। वाले कुपुलकान मंदिर शामिल है के लिए जाना जाता है। ये शहर 15-वी शताबदी में छोड़ दिया गया था। लेकिन इसकी धाचे कई अन्वों को सनरक्षित और पुनस्थापित किये गये है। फैक्ट नमबर 9. मोईजोदारो, पाकिस्तान, मोईजोदारो भारती ओप महादवीट की सभिता इंडस घाटी का एक महत्वपुन शहर था और इसकी विक्सित शहरी योजना और जल प्रबंधन प्रणाली के लिए जाना जाता है। इस शहर को 19 वी शताबदी इसापूर्ग में छोड़ दिया गया था और उसकी खंड़हर बिटिश खोजकरताओं ने 1920 के दशक में खोजे थे। जंगल के गहराई में छिपे या दर्याय रेत में निगले गए। इन शहरों में अत्यंत दिल्चस्प वा संस्कृतिक महत्व होता है और इनकी गवाही उन सब विताओं की बुद्धिमत्ता और रजनात्मक्ता को दर्शाती है जो किसी भी चुनौती पूर्ण परिस्थित जागते मन को आकरशित करते हैं इन स्थलों को देखने से इतिहास में एक उन्नती की दुम्या में एक संचारिक अनुभव मिलता है और प्राचीन विश्व के आश्चरियों का अन्मेशन किया जा सकता है दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना औ अपने परिवार और दोस्तों के साथ और हाँ सब्सक्राइब जरूर करना इस चैनल को